हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स हमने पिछली वीडियो में नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड किया था और ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम क्या होती है ये समझा था। इसके बाद मैंने कहा था कि जो इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन है, इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन है, उसको निकालने के लिए आपके पास पाँच मेथड है। जैसे first method north west corner rule हमने कल किया था। सेकंड मेथड ये आपके पास दिया हुआ है रो Minima. थर्ड मेथड आपके पास कॉलम Minima मेथड और फोर्थ मेथड आपके पास था लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड और जो फिफ्थ था, जो मेन मेथड है जो आपका, जिससे सबसे कम कॉस्ट आएगी, वो है आपका वोगल अप्रोक्सीमेशन मेथड। तो आज हम पहले ये सीखते हैं, उसके बाद इसी तरह सेम कॉलम है तो कॉलम का हम नहीं करेंगे, लेकिन फिर उसके बाद लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड को हम सीखेंगे। रो Minima नाम से ही क्लियर है, मिनिमम एलिमेंट देखना है हर रो का और उसके हिसाब से हमने एलोकेशन करते चलना है। तो जैसे फर्स्ट रो के अंदर हम देखेंगे तो हम ये टेबल बना लेते हैं एक बार। टेबल बना के आप देखोगे कि फर्स्ट रो का हम लेके चलते हैं। फर्स्ट रो के अंदर सबसे मिनिमम एलिमेंट कौन है? फर्स्ट रो के अंदर सबसे मिनिमम एलिमेंट दिया हुआ है टेन। तो हम टेन से शुरुआत करते हैं, टेन की रिक्वायरमेंट पूरी करेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ते चलेंगे इसी तरीके से जिस तरीके से हमने नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल में किया था। जैसे यहाँ पे सारी कॉस्ट दी हुई है, W one, W two, W three, W four, nineteen, thirty, fifty, ten, और ये दिया हुआ है आपके पास सेवनटीन, थर्टी, फोर्टी और उसके बाद सिक्सटी, फोर्टी, एटी, सेवेंटी और ट्वेंटी। ये आपके पास factory F one, F two, F three तीन फैक्ट्रीज दे रखी हैं आपके पास। और आपके पास जो रिक्वायरमेंट है वो पाँच की डब्लू वन के पास है, आठ, सात और सात, और जो सप्लाई आ रही है फैक्ट्री से वो है सेवन, नाइन और एटीन। तो देखो फर्स्ट हम फर्स्ट रो की बात करते हैं। फर्स्ट रो आपके पास दी हुई है, फर्स्ट रो के एलिमेंट नाइनटीन, थर्टी, फिफ्टी और टेन। तो मिनिमम क्या आएगा आपके पास? Minimum of this equal to ten. तो हम क्या करेंगे, टेन से एलोकेट करना शुरू करेंगे। जैसे नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड में हमने सिर्फ कॉर्नर मेथड पकड़ा था, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर जो था वो पकड़ा था और उससे हमने एलोकेट करना शुरू किया था। अब हम रो में मिनिमम एलिमेंट देखेंगे, उससे हम स्टार्ट करेंगे। जैसे इस रो का मिनिमम एलिमेंट टेन है, तो टेन के पास देखो आपके पास सप्लाई जो है वो सात की है और आपके पास डिमांड जो है, डिमांड जो है रिक्वायरमेंट जो है वो भी कितने की है, सेवन की है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से आपका, यहाँ ये सॉरी सेवन नहीं आएगा, ये ये एक मिनट, ये गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे आएगा फोर्टीन। तो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा सही कर लेना, यहाँ पे आएगा आपके पास कितना, फोर्टीन। देखो वो क्योंकि ये प्रीवियस क्वेश्चन जो उठाया था वही कर रहे हैं हम, तो प्रीवियस क्वेश्चन से हम देखेंगे कि दोनों की कॉस्ट में क्या फ़र्क आता है दोनों मेथड से। तो सात सप्लाई पूरी कर दी हमने इसकी, अब सात पूरी होने के बाद यहाँ से कितना चला जाएगा आपके पास? सात चला जाएगा तो आपके पास रिमेनिंग कितना बच जाएगा? सेवन। अब देखो ये सात पूरा हो गया तो यहाँ पे कितनी बची सप्लाई? ज़ीरो। मतलब फैक्ट्री एफ़ वन के पास अब बाकी वेयर हाउस को देने के लिए कुछ नहीं है, तो ये एलोकेशन भी कट जाएगी, यहाँ पे ये सेल भी कट जाएगी और ये सेल भी आपके पास क्या हो जाएगी? कट जाएगी। अब आते हैं सेकंड रो पे। सेकंड रो आपके पास दी हुई है थर्टी, सेवनटीन, थर्टी, फोर्टी और कितना? सिक्सटी। इसमें सबसे मिनिमम आपके पास क्या है? थर्टी। तो थर्टी वाले पे एलोकेट करेंगे। देखो थर्टी वाले के पास डिमांड है एट की, लेकिन उसके पास सप्लाई नो की है, तो ये एट की पूरी डिमांड कर देगा। अभी भी एक बचा हुआ है इसके पास इस फैक्ट्री को देने के लिए, फैक्ट्री को, फैक्ट्री के पास एक अवेलेबल है किसी भी वेयर हाउस में देने के लिए, तो ये हो जाएगा जीरो। तो ये जीरो होते ही अब देखो इस वेयर हाउस में और कोई रिक्वायरमेंट पूरी हो ही नहीं सकती क्योंकि सारी रिक्वायरमेंट पूरी हो गई, तो ये कॉलम भी आपका क्या चला जाएगा, हट जाएगा। उसके बाद आएँगे हम, देखो एक का बचा हुआ है अभी, उसके बाद मिनिमम कौन है? फोर्टी, तो ये एक की डिमांड इसे दे देगा जिसकी कॉस्ट कम है। तो फैक्ट्री टू वन ने अपना वन प्रोडक्ट भी दे दिया और ये क्या हो गया? जीरो। ये जीरो होते ही इसने एक इसको दिया तो इस वेयर हाउस में एक कम हो गया, तो सेवन से एक कम गया तो कितना आ गया अब आपके पास? सिक्स हो गया, और एक यहाँ से पूरा हो गया। अब ये फैक्ट्री एफ टू के पास कोई सप्लाई नहीं है देने के लिए, तो ये दोनों कॉलम आपके पास कट जाएंगे। अब आ जाओ, अब देखो फोर्टी, सेवेंटी और ट्वेंटी, इसमें सबसे छोटा कौन है? ट्वेंटी। तो ट्वेंटी के अंदर आपको रिक्वायरमेंट कितने की है? सेवन की है और आपके पास सप्लाई अट्ठारह की है, तो सात माइनस करो तो कितने की रिक्वायरमेंट बची अब, सप्लाई बच गई अब ग्यारह की, सात की इसने क्वालिटी पूरी कर दी, सेवन इसने पूरा कर दिया अपना। जब सेवन पूरा कर दिया तो अब काटने के लिए कुछ है ही नहीं, सिक्सटी आपका पहले ही कटा हुआ है और वेयर हाउस में एलोकेट कर नहीं सकते, ये हुआ हुआ है, ये भी हो रखा है, तो सेवन कट के हो गया कितना आपके पास? जीरो। अब आ जाओ नेक्स्ट दो एलिमेंट बचे, दो एलिमेंट में फोर्टी सबसे छोटा है, तो फोर्टी के पास देखो पाँच की रिक्वायरमेंट है और आपके पास सप्लाई अभी ग्यारह की बची हुई है, तो पाँच दे देगा तो सप्लाई कितने की बच जाएगी? छः की बच जाएगी। पाँच से जीरो, फोर्टी के ऊपर कितना आ गया? पूरा पाँच आ गया, और इसके पास छः बची हुई है तो छः ये क्या कर लेगा? पूरी ऑक्यूपाई कर लेगा। तो अब आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो गई। जैसे पहला आया टेन इंटू सेवन, उसके बाद प्लस थर्टी इंटू एट, उसके बाद plus forty into one, plus forty into five, और उसके बाद प्लस सेवनटीन इंटू सिक्स, और प्लस कितना आ गया? ट्वेंटीन इंटू सेवन। तो ये आपके पास टोटल जो कॉस्ट आएगी कैलकुलेट करोगे तो आपके पास कितनी आ गई? वन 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 जीरो। मतलब अब आपके पास कॉस्ट इतनी आई। पिछले वाले क्वेश्चन में जो कॉस्ट आई थी, जो हमने किससे किया था, जो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल से किया था, उसमें आई थी कॉस्ट 1015। तो सस्ता कौन सा है, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर है। तो इस मेथड को हम इसीलिए यूज़ कम करते हैं, मतलब करते ही नहीं है। बाकी ये मेथड मैंने आपको बताना था किस तरीके से यूज होगा। तो हम, हम चलते हैं इसके बाद लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड के ऊपर। तो समझ गए, सिंपल सा काम है। अगर आपने नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल पढ़ा हुआ है तो इसमें सिंपल सा काम है, बस मिनिमम एलिमेंट जो होगा आपने देखना है सप्लाई, मिनिमम एलिमेंट पहली रो में जो भी है उसके ऊपर आपको देखना है कितने की सप्लाई है वहाँ पे और कितने की आपको डिमांड है वेयर हाउस में। अगर डिमांड पूरी हो जाती है तो स-, डिमांड जब आपके पास पूरी हो गई तो उस वेयर हाउस में और कोई आएगा नहीं। अगर सप्लाई पूरी हो जाती है तो वो फैक्ट्री किसी और को सप्लाई नहीं कर सकती, तो आपको काटते चल जाना है रो या कॉलम में से जो भी आपका कट रहा होगा। इसके बाद आ जाओ लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड। तो मैं एक बार टेबल बना लेता हूँ, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। बच्चों नेक्स्ट आता है आपका लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड। इससे पहले आपका कॉलम Minima मेथड भी बच गया। और कॉलम Minima मेथड जैसे जैसे रो में हमने किया था कि पहले रो उठाई उसमें सबसे छोटा वहाँ से शुरू किया, उसके बाद सेकंड रो उठाई उसमें सबसे छोटा, अगर पूरी हो जाती है तो ठीक है, वरना नेक्स्ट एलिमेंट देखेंगे। इसी तरह थर्ड रो में किया था। सेम कॉलम में अब हम कॉलम उठाते चलेंगे और वहाँ पर देखते चलेंगे कौन कौन सा मिनिमम है और उस हिसाब से हम स्टार्ट करेंगे। तो नेक्स्ट आता है आपका लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड। ये देखो नाम से क्लियर है, लोवेस्ट कॉस्ट मतलब सबसे छोटे एलिमेंट से स्टार्ट करना है। अब सबसे छोटा एलिमेंट आपका क्या दिया हुआ है यहाँ पे, 8 है। देखो 8 के ऊपर आपके पास ये सेल दी हुई है, कौन सी सेल हो गई है, थर्ड रो सेकंड कॉलम वाली। तो 8 सबसे छोटा है इस पूरी टेबल में जितनी भी कॉस्ट है, तो 8 से शुरू करेंगे। तो 8 के ऊपर देखो आपकी डब्ल्यू टू के अंदर है, तो रिक्वायरमेंट आपकी क्या है, 8 की है, और आपके पास कैपेसिटी कितने की, सप्लाई कितने की आ रही है, 18 की आ रही है। तो 8 वाली सप्लाई को ये पूरा करेगा, आपकी रिक्वायरमेंट डब्ल्यू टू की पूरी हो जाएगी। तो ये कट के कितना बच गया आपके पास, 0। ये जैसे ही 0 हुआ तो ये दोनों आपके पास क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट, और यहाँ से 8 आपका सब्ट्रैक्ट होके अब आपके पास सप्लाई कितने की बच गई, यहाँ 10 की बच गई। अब उसके बाद सेकंड काम हम क्या करेंगे, सेकंड देखेंगे कि अब जो बच गया उनमें सबसे छोटा कौन है। उनमें सबसे छोटा 19, 17, 40, 50, 40, ये 10, 10 सबसे छोटा है। तो अब 10 के ऊपर देखेंगे, 10 के ऊपर आपके पास रिक्वायरमेंट 14 की है, लेकिन आपके पास सप्लाई 7 की है, तो सप्लाई जितनी भी है वो सारी दे देगा, रिक्वायरमेंट आपकी पूरी नहीं हुई तो यहाँ पे 7 बच जाएगा, और ये आपकी पूरी हो गई सप्लाई, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 0। अब और कहीं सप्लाई कर नहीं सकती फैक्ट्री एफ वन, तो ये भी कट जाएगा आपके पास, ये भी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, नेक्स्ट पे देखते हैं। अब नेक्स्ट सबसे छोटा एलिमेंट आपके पास क्या है, नेक्स्ट सबसे छोटा एलिमेंट आएगा आपके पास, नेक्स्ट सबसे छोटा एलिमेंट दिया हुआ है कितना, 20। 20 के पास आपको क्या है देखो, सेवन की आपके पास रिक्वायरमेंट है, इस वेयर हाउस में सात और चीज़ें आ सकती हैं, सेवन की रिक्वायरमेंट है और टेन आपके पास सप्लाई है, तो सात को पूरी करेगा ये, रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी, तो इस वेयर हाउस में और कुछ आ नहीं सकता, तो यहाँ से सात चला गया तो कितना बचा, तीन इसके पास और बच गई, और ये कट के हो गई क्या, जीरो। अब बच गए एलिमेंट कितने, वन टू थ्री और फोर, इनमें सबसे छोटा है चालीस। अब चालीस यहाँ भी ले सकते हो, अब यहाँ भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, जो मर्जी आप जोन सी सेल का फोर्टी उठाना चाहो उठा सकते हो। जैसे मैं मान लिया फोर्टी ये उठा रहा हूँ, तो इस फोर्टी के अंदर आप देखो आपके पास सेवन की रिक्वायरमेंट है और आपके पास नाइन सप्लाई है, तो सप्लाई आपके पास दो और भी बच जाएंगी यहाँ पे, लेकिन रिक्वायरमेंट की आपकी उस सात जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी कर देगा, तो ये कैंसिल आउट, यहाँ से कट के ये हो जाएगा कितना, जीरो। अब आ जाओ यहाँ पे, यहाँ पे अगर आएंगे तो आप देखोगे आप फोर्टी फिर से छोटा है, तो फोर्टी में कितने की रिक्वायरमेंट है आपके पास, पाँच की, लेकिन आपके पास सप्लाई तीन ही है, तो ये तीन को पूरी करेगा, और ये कट के कितना बच जाएगा आपके पास, टू, और ये कट के हो जाएगा कितना आपके पास, जीरो। अब बचा सिर्फ सेवेंटी, सेवेंटी को टू की ही रिक्वायरमेंट है और टू की ही इसके पास क्या है, सप्लाई है, तो कंप्लीट कर देगा जीरो, सारे जीरो हो गए, तो आपका जो बैलेंस प्रॉब्लम थी वो सोल्व हो गई। इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन क्या निकल के आया, यहाँ से देखो जो जो एलोकेशन हुई है उन उनको मल्टीप्लाई कर लो, टेन इंटू कितना, सेवन फर्स्ट रो में, सेकंड रो में सेवेंटी इंटू टू है, प्लस फोर्टी इंटू सेवन है, उसके बाद थर्ड रो के अंदर देखेंगे तो प्लस फोर्टी इंटू थ्री है, प्लस एट इंटू एट है, उसके बाद प्लस ट्वेंटी इंटू कितना दिया हुआ है, सेवन दिया हुआ है। और जब हम इनकी मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा वो आंसर आया आपका कितना, एट वन फोर। तो हमने देखा कि जो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड था वहाँ पे एक हज़ार पंद्रह कॉस्ट आई थी, रो Minima में आपके पास one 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 zero cost आई थी, और यहाँ से कितनी कॉस्ट आई आपके पास, एट वन फोर। तो इन सबसे अच्छा है लोएस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड। इनसे भी अच्छा आ जाएगा अब कौन सा आपका नेक्स्ट मेथड, कौन सा, वोगल अप्रोक्सीमेशन मेथड। तो ध्यान से समझना, बिल्कुल सिंपल सिंपल से मेथड है, बस आपको एलोकेट करना आना चाहिए। देखो एक चीज़ क्लियर है कि आपका क्वेश्चन जब सही होगा जब आपकी डिमांड और सप्लाई चारों सारी जीरो हो जाएं, मतलब इक्वल हो जाएं, जीरो जीरो आ जाएं, तब आपका क्वेश्चन सही है। अदरवाइज कहीं ना कहीं आप गलती कर रहे हो। तो स्टेप बाय स्टेप आप चलते रहोगे तो कोई गड़बड़ नहीं होगी, बिल्कुल सही तरीके से चलोगे तो आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही आएगा। तो इन सबसे, इन दो मेथड से बढ़िया मेथड अपना कौन सा है? देखो सबसे बढ़िया पहले अ, सबसे जो ख़राब था वो रो Minima, कॉलम Minima निकालेंगे तो वो हमने निकाला नहीं, क्या कॉस्ट आएगी, लेकिन उसमें भी ज़्यादा ही आने वाली है कुछ ना कुछ। और उससे बढ़िया हो गया नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, उससे बढ़िया आ गया लोवेस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड। अब हम करेंगे सबसे बेस्ट, जिसके बाद हम ऑप्टिमल भी निकालना सीखेंगे। ये इनिशियल है, इनसे कम भी क्या हो सकता है उस बारे में ट्राई करेंगे, और वो मेथड आपका देता है क्या, मोदी मेथड। तो वोगल अप्रोक्सीमेशन पहले करेंगे, इसके बाद हम करेंगे क्या, मोदी मेथड। तो।